राम भाई सभी को आज आए हैं यहाँ रीवा सीधी सिंगरौली के एक और नए रेलवे स्टेशन में, रेलवे स्टेशन रघुनाथपुर, जो एक्चुअली में बघवार गांव के पास में है। इससे पहले वीडियोस में मैंने आपको दिखाया बघवार टनल में कितना काम हुआ है। आज आए हैं यहाँ रेलवे स्टेशन रघुनाथपुर में और आपको दिखाएंगे यहाँ कितना काम हुआ है। इससे पहले इसके प्रीवियस वीडियो रेलवे स्टेशन रघुनाथपुर के मैंने चैनल में डाल रखे, तो वहाँ आप चेकआउट कर सकते हैं कि पहले कितना काम हुआ था और उसका कंपेयर कर सकते हैं जो आज मैं आपको वीडियो दिखाने वाला हूँ कि कितना काम हो चुका है। जो आपकी स्क्रीन के सामने रोड दिखाई दे रही है वो प्रॉपर वो रोड है जो कि रेलवे स्टेशन रघुनाथपुर में आपको लगाएगी, जो कि बघवार के बाद में पड़ता है। और ये आप अगर स्टेशन की बात करें तो आसपास में आपको एग्रीगेट प्रॉपर रखा हुआ दिखाई दे रहा है। बहुत पहले जब यहाँ पे दिक्कतें हो रही थी किसानों का और रेलवे के प्रति, तो यहाँ पे स्टेशन का काम बंद करवाने के लिए ये बांस वगैरह लगा दिया गया था, जो कि अभी देखिए खुल चुका है। और प्रॉपर अगर स्टेशन की बात करें तो आप देख सकते हैं किस तरीके से स्लीपर्स यहाँ प्रॉपर ढंग से रखी हुई हैं और आगे आपको नज़दीक से दिखाते हैं। तो सबसे पहले देखिए ये बोर्ड है जिसमें लिखा जाएगा रेलवे स्टेशन रघुनाथपुर, जो कि अभी गिरा हुआ है, गड़ा नहीं है, ये गड़ेगा। तो ये देखिए अभी ये वो एरिया होने वाला है जहाँ पर स्लीपर्स बिछाए जाएंगे। स्लीपर बिछाने का काम यहाँ अभी हुआ नहीं है, लेकिन अगर बात की जाए मिट्टी लेवलिंग का काम यहाँ हो चुका है। और ये देखिए जो आपको अभी स्क्रीन में दिखाई दे रहा है ये आपको होने वाला है प्लेटफॉर्म नंबर वन और उसके बगल में होने वाला है प्लेटफॉर्म नंबर टू, जो कि अभी मैं आपको नज़दीक से भी दिखाऊंगा। बात की जाए तो देखिए यहाँ पे स्लीपर्स वगैरह प्रॉपर ढंग से रखे गए हैं, मतलब कि इससे आप ये समझ सकते हैं स्लीपर्स, एग्रीगेट और ये गेज, तीनों चीज़ें यहाँ पे है। मतलब यहाँ पे ये समझ लीजिए ग्राउंड लेवल हो चुका है और बस पटरी बिछाने की देरी है। तो ये अभी आप देख सकते हैं जो किन्हीं भी दो पटरियों के बीच में एक ड्रेनेज सिस्टम टाइप का जो बना रहता है वो यहाँ पे बना हुआ आपको दिखाई दे रहा है। और ये लंबा हुआ फैला आपको दिखाई दे रहा है दूर स्टेशन तक। अभी इन स्लीपर्स की बात करें तो देखिए प्रॉपर ढंग से यहाँ पे रखा हुआ है। उसके बाद बगल में आपको ये एग्रीगेट भी नज़र आ रहा है और ऐसे अगर आप दूर तक देखेंगे तो सेम यही प्रोसेस आपको दूर तक में नज़र आ रही है। देख रहे हैं लगातार डंपर जेसीबी से यहाँ पे मिट्टी ढोया जा रहा है। प्रॉपर अगर बात की जाए तो यही पटरियाँ सीधे आगे बढ़ती हुई आपको दिखाई दे जाएंगी, रेलवे स्टेशन रामपुर और नैकिन होते हुए दिखाई जाएंगी, जो कि अभी आपकी स्क्रीन के सामने है। और यही अगर आप पीछे की ओर देखेंगे तो ये सीधे आपको ले जाता है बघवार टनल की ओर। तो दोस्तों बात करें अगर इस रेलवे स्टेशन रघुनाथपुर की, तो यहाँ पे टोटल चार प्लेटफॉर्म बनने वाले हैं। जी हाँ, अगर कहा जाए कि रेलवे स्टेशन सिलपरा से एक बड़ा रेलवे स्टेशन बनने वाला है तो गलत नहीं होगा। पहला मैंने आपको रेलवे स्टेशन वन टू तो दिखाया, उसके बाद ये जो मेरे पीछे आपको दिखाई दे रहा है ये बनने वाला है प्लेटफॉर्म नंबर थ्री। जी हाँ, और ये होगी हमारी गुड्स लाइन। गुड्स का मतलब जितना हमारी जो माल गाड़ियाँ होंगी वो इस वाली लाइन पे चलेगी जो आपको बिल्कुल मेरे पीछे दिखाई दे रही है। उसके साथ में यहीं पे एक वो गुड्स कैरिंग हाउस भी बनाया जाएगा जहाँ पे सीमेंट या फिर और जो दूसरे गुड्स आएंगे प्रॉपर स्टोर करके रखे जाएंगे। उसके साथ में भी आपको जेसीबी से काम होता हुआ नज़र आ रहा है। दरअसल वहाँ पे काम होना है प्लेटफॉर्म नंबर फोर का। इसके लिए जेसीबी जो है लगातार मिट्टी खोद रही है। उसके बाद वहाँ भी मिट्टी लेवलिंग का काम चलेगा और वहाँ पे बनेगा रेलवे स्टेशन रघुनाथपुर का प्लेटफॉर्म नंबर चार। इसके साथ आपको बताना चाहूँगा जो ये प्लेटफॉर्म नंबर चार था, यहाँ तक तो आप देख रहे हैं जो जेसीबी है प्रॉपर लेवलिंग कर रहा है, लेकिन इसके आगे और वो ज़मीन जो आपको टिल्ले जैसी दिखाई दे रही है वो ज़मीन अभी यहाँ पे काम होना बाकी है, वहाँ पे भी काम नहीं हो रहा। वजह ये है कि वहाँ पे ज़मीनी विवाद अभी भी स्टार्ट है। जी हाँ, जो हमारे किसान और रेलवे के बीच समझौते हुए थे उसमें किन्हीं बीच में अनबन हुआ है, जिसके कारण यहाँ पे काम करने नहीं दिया जा रहा है, जिसकी वजह से ये काम अभी भी यहाँ पे पेंडिंग। दोस्तों आपको बता दूं, जो आप मेरा इससे पहले वाला रघुनाथपुर रेलवे स्टेशन का वीडियो देखेंगे उसमें मैंने आपको दिखाया था कि जितना काम उससे पहले दिखाया गया था उतने में ही होके बंद था। वजह यही थी जो रेलवे और हमारे किसानों के बीच अनबन चल रही थी। यहाँ पे अगर काफ़ी हद तक काम आज की डेट में स्टार्ट भी हुआ है तो भी ये नहीं कह सकते कि पूरी तरह से स्टार्ट हुआ है, क्योंकि मेरे पीछे जो भी आपको ये एरिया दिखाई दे रहा है जहाँ पे प्लेटफॉर्म नंबर चार बनना है, वहाँ अभी भी मतभेद की स्थिति बरकरार है, जिसके कारण यहाँ पे काम करने नहीं दिया जा रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये लाइन होने वाली है जो हमारी गुड्स लाइन, और इसके पीछे जो प्लेटफॉर्म नंबर चार बनेगा उसके लिए अगर देखेंगे तो पूरे तरीके से मटेरियल वगैरह आपको गिरा हुआ दिखाई देता है। और ये देखिए, तो यहाँ पे अगर बात की जाए तो जिस तरीके से एक छोटे से रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म वगैरह होते हैं पूरे तरीके से तैयार हो गए। अभी मैं नज़दीक से आपको दिखाऊंगा कि रघुनाथपुर का प्लेटफॉर्म का काम कितना हुआ है और यहाँ किस तरीके का काम चल रहा है। तो ये आपकी स्क्रीन के सामने रेलवे स्टेशन रघुनाथपुर की बाउंड्री सी नज़र आ रही है। तो ये देखिए, जैसा कि अभी मैं आपको दिखा, ये है प्लेटफॉर्म नंबर वन और टू। प्लेटफॉर्म नंबर वन और टू में जैसा कि मैंने बताया प्रॉपर स्लीपर्स, गेज और एग्रीगेट वगैरह बिछा दिए गए हैं। मतलब यहाँ का काम अगर कहा जाए तो काफ़ी हद तक मेंटेन है, बरकरार है, चल भी रहा है। लोग बाग अभी आपको काम करते हुए भी नज़र आ रहे हैं। लेकिन यहाँ जो चिंताजनक बात है वो जो मैंने आपको बताया प्लेटफॉर्म नंबर चार का काम, वहाँ ज़मीनी विवाद के कारण काम रुका हुआ है। तो देख सकते हैं ये वो आपको पॉइंट दिखाई दे रहा है जहाँ तक काम हुआ था प्लेटफॉर्म नंबर चार का, जैसा कि मैंने बताया। और उसके आगे देखिए इस एरिया पे आपको काम होता नहीं नज़र आ रहा है और आगे जेसीबी फिर से काम चल रही है। तो मतलब ये बीच का जो एरिया है ये वो एरिया है जहां कहीं ना कहीं रेलवे और किसानों के बीच दिक्कतें चल रही हैं। तो इस स्टेशन की अगर बात की जाए तो प्रॉपर दूसरे रेलवे स्टेशन की तरह पानी की व्यवस्था के लिए यहाँ पे नलकूप वगैरह लगाए गए हैं, प्रॉपर नल वगैरह लगे हैं, हालांकि अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं। सेम ऐसा आपको दूर वहाँ भी दिखाई दे जाएगा, क्योंकि अभी ये स्टेशन है, यहाँ का काम रनिंग प्रोसेस में है। एक बार पूरा होने के बाद प्रॉपर यहाँ पे जो नल की व्यवस्था है, सुलभ शौचालय हैं, इस टाइप के सारे काम यहाँ पे होने वाले हैं। मेरे पीछे रेलवे स्टेशन रघुनाथपुर का मेन आप स्टेशन देख सकते हैं, जहाँ पे आप देखते हैं टिकट काउंटर्स होते हैं और बाकी सारे ऑफिसेज होते हैं, वो आपको वहाँ मेरे पीछे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है लगातार काम जारी है, स्लीपर्स वगैरह रखे गए हैं, एग्रीगेट रखा हुआ, गेज वगैरह एकदम प्रॉपर प्लेस हो चुके हैं। मतलब हर चीज़ें रखी गई हैं, उनकी जगह हमें अपने आप पता चल रही है कहाँ पे क्या लगना है, बस लगाए जाने की कमी है और जो कि बहुत जल्दी पूरा हो जाएगा। यह अभी आपको दिखाई दे रहा है खूबसूरत सा गाँव रघुनाथपुर, और यहाँ बना है रेलवे स्टेशन रघुनाथपुर, और जिसका आपको जैसा मैंने बताया पूरा जो सामान है, मटेरियल है, आपको प्रॉपर रखा हुआ दिखाई दे रहा है। जो हमारे लेबर्स भाई हैं वो लगातार काम कर रहे हैं। और सामने आपको दिखाई दे रहा है रेलवे स्टेशन रघुनाथपुर का मेन ऑफिस, जहां पे अभी आपको बाइक सी खड़ी नज़र आ रही है, वो एक्चुअली वहाँ का एंट्रेंस होने वाला है। और पीछे जो मैंने आपको रोड बताई थी वो मेन रोड होगी, जहां से यहाँ के गाँव वासी या जिसको भी रघुनाथपुर से ट्रेन पकड़नी है वहाँ से वो प्रॉपर आएगा, वहाँ पे आपको टिकट काउंटर मिलेगा, वहाँ टिकट कटाएगा और रिस्पेक्टिव अपनी ट्रेन का वेट यहाँ पे करेंगे और अपनी ट्रेन बैठ के चाहे वो इधर से सीधी की तरफ निकल सकते हैं या दूसरी तरफ वो रीवा की तरफ निकल सकते हैं।
तो दोस्तों ओवरऑल अगर बात की जाए रेलवे स्टेशन रघुनाथपुर की, तो रेलवे स्टेशन सिलपरा और गोविंदगढ़ के बाद जो आती है हमारी टनल और उसके बाद जो ये पहला स्टेशन पड़ता है रेलवे स्टेशन रघुनाथपुर, यहाँ भी कहा जाए तो काम काफ़ी हद तक ठीक ठाक चल रहा है, क्योंकि एक टाइम ऐसा आया था जब यहाँ पे काम पूरी तरीके से बंद हो गया था। हमने देखा था कि बांस वगैरह लगा दिए गए थे और काम पूरे तरीके से स्टॉप था। लेकिन आज के टाइम पे अगर कहा जाए प्लेटफॉर्म नंबर वन और टू का काम बहुत अच्छे से रेडी है। प्लेटफॉर्म नंबर थ्री जो कि मैंने बताया गुड्स लाइन बनने वाला, उसका काम भी लगभग चल रहा है। प्लेटफॉर्म नंबर चार में थोड़ी बहुत दिक्कतें हो रही हैं जो कि समझौते के बाद क्लियर हो जाएंगी। ओवरऑल कहा जाए तो इस स्टेशन का काम भी बहुत अच्छे ढंग से हो रहा है और बहुत जल्द पूरा हो जाएगा।